नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है dppandey और आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो divorce का प्रचलन काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, तलाक के लिए लोग एकदम परेशान हैं कि किसी तरह से तलाक हो जाए, पति और पत्नी के बीच सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है, वो तलाक की पिटीशन न्यायालय में लेकर पहुंच जा रहे हैं। लेकिन इस पर supreme Court ने एक बड़ी टिप्पणी की है, आगे इस वीडियो में आपको बताएंगे। इससे पहले मैं एक बात और आपको बता दूं कि हिंदू मान्यताओं के अनुसार शादी सात जन्मों का रिश्ता होता है। एक बार शादी हो गई तो वो सात जन्मों तक रहती है। अब ये बात भले ही अजीब लगे, लेकिन मान्यताएं तो यही कहती हैं। दोस्तों, वर्ष 1955 में एक कानून बनाया गया, द hindumarriageact, हिंदू विवाह अधिनियम, जिसमें एक धारा बनाई गई, धारा तेरह। धारा तेरह कहती है कि कौन सी ऐसी कंडीशन होगी, तलाक का क्या ग्राउंड्स होगा। उसमें बताया गया है कि उन्हीं आधारों पर पति पत्नी में से कोई भी पक्षकार तलाक के लिए पिटीशन न्यायालय में दाखिल कर सकता है। तो उस पर हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो ग्राउंड्स क्या हैं वो आप देख सकते हैं, बहुत सारे इंटरनेट पे कंटेंट उपलब्ध हैं, उसकी बुक में उपलब्ध हैं, वहाँ से आप देख लीजिएगा। लेकिन हम आपको वो बताएं कि जो supreme Court ने इस तलाक के मामले में टिप्पणी की है वो क्या है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय में एक पिटीशन पति की तरफ से फाइल की गई थी कि वो अपनी पत्नी को तलाक देना चाहता है, जिस पर माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि आज शादी और कल तलाक ऐसा नहीं चलेगा, इसके लिए दोनों की यानी पति और पत्नी दोनों की सहमति अनिवार्य है। supreme Court ने कहा कि भारत में शादी कोई आकस्मिक घटना नहीं है कि आज शादी और कल तलाक के इन पश्चिमी मानकों तक अभी हम नहीं पहुंचे हैं। माननीय सर्वोच्च न्यायालय में पति की तरफ से तलाक की याचिका दाखिल की गई थी और उस याचिका को supreme Court ने सुनने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने पति पत्नी को एक निजी मध्यस्थ के पास भेज दिया। कोर्ट ने कहा कि यह शादी मात्र चालीस दिनों तक ही चली है। कोर्ट ने कहा कि जोड़ों को अपने मतभेद को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि इस शादी को मात्र चालीस दिन हुए हैं और चालीस दिन एक दूसरे पार्टनर को समझने के लिए पर्याप्त नहीं है, इसलिए दोनों पार्टनर को मिलकर कोशिश करनी चाहिए। तो दोस्तों, जो शादी होती है, जो पति और पत्नी होते हैं, एक दूसरे के प्रति इन्हें ईमानदार रहना चाहिए, एक दूसरे को समझने की कोशिश करनी चाहिए, एक दूसरे को मदद करनी चाहिए, क्योंकि ये जो रिश्ता होता है हिंदू मान्यताओं के अनुसार ये कई जन्मों का रिश्ता होता है। तो I hope कि आज की यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। यदि आपका कोई कमेंट होगा तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।